हेलो दोस्तों, एक बार फिर से मैं हाजिर हूँ 1 जनवरी 2022 के इंपॉर्टेंट इवेंट्स के साथ। तो आज डेट है 1 जनवरी 2022। I hope कि ये जो न्यू ईयर है वो आपके सारे सपनों को पूरा करे और इसके लिए आपको अपनी पढ़ाई पर फोकस करना चाहिए और कंसिस्टेंसी को मेंटेन करना चाहिए। देखिए, ज़्यादा कम पढ़ना ये अलग बात है, लेकिन रेगुलर आप कितना पढ़ते हैं ये हमेशा मायने रखता है। तो मैं चाहता हूँ कि 2022 हमेशा के लिए यादगार बन जाए आपकी लाइफ में, और ये अच्छे शब्दों के लिए। तो प्लीज़ आप अपनी पढ़ाई पे फोकस करें, क्योंकि जल्दी से जल्दी अब आपको जॉब चाहिए। कोविड है, अनसर्टेनिटी है लाइफ में, और ऐसे में जॉब तो हाथ में होनी ही चाहिए। आज का पहला क्वेश्चन है, साहित्य अकेडमी अवार्ड, साहित्य अकेडमी अवार्ड की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? तो साहित्य अकेडमी अवार्ड इनकी शुरुआत हुई थी 1954 में। कब से? 1954। चर्चा में इसलिए है क्योंकि 2021 के लिए साहित्य अकेडमी द्वारा साहित्य अकेडमी अवार्ड, युवा पुरस्कार, बाल साहित्य पुरस्कार की घोषणा कर दी गई है। ये जो साहित्य अकेडमी अवार्ड होता है इसके लिए 1 लाख रुपए का कैश प्राइज़ मिलता है। बाकी जो युवा पुरस्कार या फिर बाल साहित्य पुरस्कार होता है इसके लिए 50,000 का कैश मिलता है। 2021 में साहित्य अकेडमी अवार्ड जारी किया गया है बाईस भा-, बीस भाषाओं के लिए। अभी 20 भाषाओं के लिए जारी किया गया है, 4 भाषाओं के लिए यानी गुजराती, मैथिली, मणिपुर और उर्दू के लिए बाद में जारी किया जाएगा। इम्पॉर्टेंट ये है, नमिता गोखले जी को इंग्लिश के लिए साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला है 2021 में। किसको? नमिता गोखले को इंग्लिश में साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला है। हिंदी में साहित्य अकेडमी अवार्ड दिया गया है दया प्रकाश सिन्हा को। तो ये हैं दया प्रकाश सिन्हा। कौन है? दया प्रकाश सिन्हा। ये हैं नमिता गोखले। दया प्रकाश सिन्हा को हिंदी में साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला है, नमिता गोखले को इंग्लिश में साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला है। साहित्य अकेडमी अवार्ड इंडिया में लिटरेरी वर्क के लिए दिया जाता है 22 भाषाओं में। जो हमारी सेकंड सॉरी 22 भाषाएं वो हैं जो हमारी 8वीं शेड्यूल में लिस्टेड हैं। उसके अलावा अंग्रेजी और राजस्थानी के लिए दिया जाता है साहित्य अवार्ड, यानी 24 भाषाओं के लिए साहित्य अकेडमी अवार्ड दिया जाता है, जिसकी शुरुआत 1954 से हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलेक्टोरल बॉन्ड जब से ये जारी होते हैं तब से लेकर इनकी वैलिडिटी कितनी होती है? तो इलेक्टोरल बॉन्ड पीआईबी में भी मैं पढ़ा चुका हूँ। इलेक्टोरल बॉन्ड की जारी करने से एक्सपायरी डेट होती है 15 दिन, यानी 15 दिन में आपको क्रेडिट करवाना पड़ता है, नहीं तो ये प्रधानमंत्री रिलीफ फंड में चले जाएंगे। सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा 19वीं ट्रैंक जो है जारी कर दी गई है, यानी कि 19वीं गाइडलाइन जारी कर दी गई है सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा। किसके लिए? इलेक्टोरल बॉन्ड्स के लिए। 5 राज्यों में चुनाव होने हैं, तो 1 जनवरी 2022 से लेकर 10 जनवरी 2022 तक इलेक्टोरल बॉन्ड को सेल किया जा सकता है बैंकों द्वारा। ये स्टेट बैंक ऑफ इंडिया द्वारा सेल किए जाएंगे। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की उनतीस, ट्वेंटी नाइन ऑथराइज्ड ब्रांच में। इलेक्टोरल बॉन्ड जो पॉलिटिकल पार्टी होते हैं उनको डोनेशन देने के लिए यूज़ किया जाता है। ये थाउजेंड के मल्टीपल में होता है, थाउजेंड इंटू टेन के मल्टीपल में होता है। मिनिमम वैल्यू थाउजेंड है, मैक्सिमम वैल्यू लिमिटलेस है। एसबीआई एकमात्र बैंक है जो कि इलेक्टोरल बॉन्ड के लिए ऑथराइज्ड है। ये बॉन्ड जब से जारी होते हैं तब से लेकर पंद्रह दिन तक ही वैलिड रहते हैं। हर वर्ष जनवरी, अप्रैल, जुलाई और अक्टूबर में जारी किए जाते हैं। कोई भी इंडियन सिटीजन इसको खरीद सकता है। उसके अलावा एक कंडीशन ये है कि हर पॉलिटिकल पार्टी इलेक्टोरल बॉन्ड जारी नहीं कर सकती है। सिर्फ वही एक पॉलिटिकल पार्टी जिसने लास्ट लोकसभा या राज्यसभा, सॉरी, लास्ट लोकसभा या विधानसभा इलेक्शन में एक परसेंट वोट पाए हों। तो ये रहा आपका इलेक्टोरल बॉन्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व की लॉन्गेस्ट मेट्रो लाइन प्रोजेक्ट कहाँ इनॉग्रेट की गई है? तो विश्व में सबसे लंबी मेट्रो लाइन रेल प्रोजेक्ट ये इनॉग्रेट की गई है चाइना में। कहाँ पर? चाइना। ये देख लीजिए, विश्व में सबसे लंबी मेट्रो लाइन कहाँ पर ओपन की गई है? चाइना। चाइना के संघाई प्रोविंस में। तो संघाई प्रोविंस में विश्व की लार्जेस्ट मेट्रो नेटवर्क को जो है क्या कर दिया, ओपन कर दिया गया है। संघाई में 831 किलोमीटर का ये मेट्रो रेल नेटवर्क है जो कि वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट है। तो याद रखिएगा, वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट मेट्रो रेल नेटवर्क 831 किलोमीटर का है, डिस्टेंस याद रखिएगा। और कहाँ है? संघाई, चाइना में। संघाई में न्यू डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर है। आपको याद है न्यू डेवलपमेंट बैंक को चौथे नए देश के रूप में यूज ज्वाइन किया था इजिप्ट ने। किसने? इजिप्ट ने, याद रखिएगा। तो न्यू डेवलपमेंट बैंक संघाई में है और संघाई में ही वर्ल्ड की लार्जेस्ट लॉन्गेस्ट मेट्रो बनी है 831 किलोमीटर की। संघाई है चाइना में। चाइना की कैपिटल है बीजिंग, करेंसी है रेनमिनबी, प्रेसिडेंट है शी जिनपिंग। और याद रखिएगा चाइना द्वारा 5 metre 2 optical satellite launch किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिबिर ये एक न्यूक्लियर पावर आइस ब्रेकर है, किस कंट्री द्वारा लॉन्च किया गया है? तो सिबिर, सिबिर को लॉन्च किया है रशिया में। साइबेरिया रीजन में आइस को ब्रेक करने के लिए सिबिर लॉन्च किया गया है। तो ये जो है आइस ब्रेकर है, project four time two zero versatile के तहत बनाया गया है। सिबिर जो है न्यूक्लियर पावर्ड आइस ब्रेकर है जो साइबेरिया रीजन में क्या करेगा, आइस को तोड़ने में काम करेगा ताकि ऑयल एक्सप्लोरेशन की जानकारी मिल सके। तो साइबेरिया रशिया में है, रशिया ने लॉन्च किया है सिबिर। रशिया, रशिया की कैपिटल देख लीजिए आप, मॉस्को, करेंसी क्या है, रूबल। प्रेसिडेंट कौन है? व्लादिमीर पुतिन, जो कि 2036 तक रशिया के प्रेसिडेंट रहेंगे। रशिया में याद रखिएगा यहाँ पे है लेक बैकॉल जो कि वर्ल्ड की डीपेस्ट गहरी लेक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है N T C A, नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी के अनुसार 2021 में सबसे ज़्यादा बाघों की हत्या कहाँ हुई है या फिर मौत कहाँ हुई है? तो 2021 में सबसे ज़्यादा बाघ मरे हैं एमपी में, और एमपी में ही हाईएस्ट पॉपुलेशन है। देखिए टोटल 126 बाघ मरे हैं, 126 टाइगर्स की डेथ हुई है। एनटीसीए ने ये डाटा रिलीज़ किया है। इन 126 में से 44 तो अकेले एमपी में मर गए हैं। तो सबसे ज़्यादा टाइगर्स की डेथ हुई है एमपी में, फिर महाराष्ट्र में। देखिए जो टाइगर है आईयूसीएन रेड लिस्ट में इंडेंजर्ड है, ठीक है। इंडिया लार्जेस्ट टाइगर पॉपुलेशन है इंडिया की। NTCA national tiger conservation authority tiger के कंजर्वेशन के लिए बनाया गया था। 2005 में इसकी स्थापना की गई थी। ये क्या है? एक स्टैचुरी बॉडी है। प्रोजेक्ट टाइगर को इम्प्लीमेंट करता है NTCA national tiger conservation authority. तो याद रखिएगा 126 टाइगर्स की मौत हुई है 2021 में, और सबसे ज़्यादा कहाँ हुई है? एमपी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ministry of environment forest and climate change के तहत DG of forest and special secretary किसको अपॉइंट किया गया है? तो DG of forest and special secretary appoint किया गया है चंद्र प्रकाश गोयल को। किसको? चंद्र प्रकाश गोयल। ये देख लीजिए, ये है चंद्र प्रकाश गोयल। चंद्र प्रकाश गोयल, इनको DG of forest and special secretary appoint किया गया है ministry of environment forest and climate change. तो देखिएगा DG of forest and special secretary कौन बने हैं? चंद्र कुमार गोयल। देखिए 1986 के इंडियन फॉरेस्ट सर्विस बैच के ऑफिसर हैं। अभी तक उत्तर प्रदेश में काम करते थे, लेकिन अब इनको DG of forest and special secretary बनाया गया है। तो याद रखिएगा चंद्र प्रकाश गोयल। इस समय मिनिस्टर कौन है इन्वायरमेंट फॉरेस्ट क्लाइमेट चेंज के? भूपेंद्र यादव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साउथ अफ्रीका के सेंचुरियन में टेस्ट मैच जीतने वाली पहली एशियन टीम कौन बनी है? तो बहुत हाईलाइट रहा है, चर्चा में रहा है। साउथ अफ्रीका के सेंचुरियन में टेस्ट मैच जीतने वाली पहली एशियन टीम बन गई है इंडिया। हाल ही में इंडिया ने सेंचुरियन में ऑस्ट्रेलिया को, ऑस्ट्रेलिया को बोल रहा हूँ सॉरी, इंडिया ने सेंचुरियन में साउथ अफ्रीका को हरा दिया 113 रन से। तो पहली एशियन टीम हो गई है इंडिया जिसने साउथ अफ्रीका को सेंचुरियन के मैदान में हरा दिया है। इससे पहले इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया ने हराया था। तो टोटल तीन टीमें हो गई जिन्होंने साउथ अफ्रीका को सेंचुरियन के मैदान में हरा दिया है, और इंडिया पहली एशियन टीम है जिसने साउथ अफ्रीका को हराया है। कहाँ? सेंचुरियन में 113 रन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया किस वर्ष तक अपना नेट कार्बन एमिशन जीरो कर देगा? तो इंडिया 2070 तक, 2070 तक नेट कार्बन एमिशन जीरो कर देगा। चर्चा में इसलिए है क्योंकि ministry of new and renewable energy यानी नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय द्वारा बताया गया कि 2014 से लेकर 2021 तक ग्रीन एनर्जी सेक्टर में एफडीआई आया है सेवन पॉइंट टू सेवन बिलियन डॉलर, कितना? Seven point two seven billion dollar आपका एफ डी आई आया है। और वहीं अभी स्कॉटलैंड ग्लासगो में कोप ट्वेंटी सिक्स हुई थी इंग्लैंड की अध्यक्षता में। तो कोप ट्वेंटी सिक्स में इंडिया ने कहा है कि net zero carbon emission India दो हज़ार सत्तर तक अचीव कर लेगा। देखिएगा वन इंडिया जो है fourth largest wind power capacity वाला कंट्री है और इंडिया ने दो हज़ार तीस तक sixty six percent non fossil fuel जो है एनर्जी का टारगेट रखा है। एनडीसी की बात करें, इंडिया के एनडीसी की, इंडिया का कहना था कि दो हज़ार तीस तक हम चालीस परसेंट इलेक्ट्रिसिटी जो है नॉन फॉसिल फ्यूल से बनाएंगे, जो कि इसी वर्ष नवंबर में कंप्लीट हो गई है। अब इसको इंडिया को ध्यान देने की जरूरत नहीं है। यूएन कॉन्फ्रेंस ऑन डिसआर्मामेंट, इसमें इंडिया के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव कौन बने हैं? तो यूएन कॉन्फ्रेंस ऑन डिसआर्मामेंट, इसके परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव कौन बने हैं? अनुपम रे। कौन बने हैं? अनुपम रे। देख लेते हैं, अनुपम रे ये यूएन कॉन्फ्रेंस ऑन डिसआर्मामेंट, वहाँ पर इंडिया के नए परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव बन गए हैं। अनुपम रे आईएफएस ऑफिसर हैं, ministry of external affairs Delhi में कार्यरत हैं। जो अनुपम रे हैं वो पंकज शर्मा को रिप्लेस करेंगे। पंकज शर्मा अब मैक्सिको में इंडिया के एम्बेसडर होंगे। तो तीन नाम इंपॉर्टेंट हो गए। पहली बात तो हमारे मिश्री जी, मिश्री जी चाइना में इंडिया के क्या बने हैं? एम्बेसडर, ठीक है। उसके बाद पंकज शर्मा ये हो गए, पंकज शर्मा बने हैं हमारे मैक्सिको में एम्बेसडर। और पंकज शर्मा को जिसने रिप्लेस किया अनुपम रे, वो बने हैं permanent representative UN conference on disarmament. देखिए यूएन में परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव अलग होता है जो कि हैं टी एस त्रिमूर्ति, और जो अभी यूएन डिसआर्मामेंट जो कॉन्फ्रेंस है उसके अलग हैं। तो अनुपम रे का नाम रखिए यूएन कॉन्फ्रेंस ऑन डिसआर्मामेंट 1984 में स्थापना हुई, जिनेवा स्विट्जरलैंड में हेडक्वार्टर है, 64 मेंबर इसकी कंट्री हैं। प्राइम मिनिस्टर मोदी जी द्वारा बीना पनकी मल्टी प्रोडक्ट पाइपलाइन प्रोजेक्ट का इनॉग्रेशन किया गया है। इसकी लेंथ कितनी है? तो बीना पनकी मल्टी प्रोडक्ट पाइपलाइन, इसकी लेंथ है तीन सौ छप्पन किलोमीटर। कितनी? तीन सौ छप्पन किलोमीटर। प्राइम मिनिस्टर मोदी जी द्वारा बीना पनकी मल्टी प्रोडक्ट पाइपलाइन जो है इनॉग्रेट की गई है। इसकी लेंथ है 356 किलोमीटर। कितनी? 356, और 1524 करोड़ इस पर खर्च हुए हैं। तो बीना पनकी मल्टी प्रोडक्ट पाइपलाइन कितनी? 356 इसकी क्या है? लेंथ है। तो इसके अलावा प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने कानपुर में मेट्रो रेल प्रोजेक्ट की आधारशिला रखी, कई सारे डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस में, ये आपको रखना है। तो बीना पनकी बीना पनकी जो कॉरिडोर है उसके लिए तीन सौ छप्पन करोड़ सॉरी तीन सौ छप्पन किलोमीटर लेंथ बताई गई है, इतना याद रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जम्मू एंड कश्मीर बैंक के एमडी एंड सीईओ कौन अपॉइंट हुए हैं? जम्मू कश्मीर बैंक के MD and CEO Baldev Prakash appoint हुए हैं। कौन? बलदेव प्रकाश। बलदेव प्रकाश जम्मू कश्मीर बैंक के एमडी एंड सीईओ अपॉइंट हुए हैं तीन वर्षों के लिए। कितने? तीन वर्षों के लिए। इन्होंने आर के छिब्बर के साथ साथ ये पोजीशन हासिल की है। आर के छिब्बर जम्मू कश्मीर बैंक में एडिशनल डायरेक्टर बने हैं और ये बलदेव प्रकाश जम्मू कश्मीर बैंक में क्या बने हैं? MD and CEO. Jammu Kashmir bank की बात करें उन्नीस सौ अड़तीस में स्थापना हुई, सीईओ हैं आर के छिब्बर। अब आर के छिब्बर को रिप्लेस करेंगे कौन? Baldev Prakash. Equitas small finance bank, इसके एमडी एंड सीईओ बने थे पी एन वासुदेवन, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो लाख कार्ड स्वाइप मशीन के साथ इंडिया का second largest merchant acquiring bank कौन बन गया है? तो दो लाख कार्ड स्वाइप मशीन के साथ इंडिया का second largest merchant acquiring bank बन गया है एक्सिस बैंक। फर्स्ट है H D F C. Axis bank ने दो लाख कार्ड स्वाइप मशीन जो है स्थापित कर दिए हैं। दो लाख कार्ड स्वाइप मशीन स्थापित करने के बाद सेकेंड लार्जेस्ट मर्चेंट बैंक बन गया है इंडिया का। तो एक्सिस वन स्ट्रेटजी अपना रहा है जिसके साथ मर्चेंट्स मर्चेंट के साथ पार्टनरशिप की रहा है। तो दो लाख क्या स्वाइप मशीन स्थापित करके इंडिया का सेकेंड लार्जेस्ट मर्चेंट बेस वाला जो है बैंक बन गया है Axis bank. H D F C bank top पे है, एक्सिस बैंक सेकंड टॉप पे है। एक्सिस बैंक की बात करें नाइनटीन नाइन्टी थ्री स्थापना हुई, मुंबई हेडक्वार्टर है, अमिताभ चौधरी सीईओ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है रश्मि कुमारी, इन्होंने तीसरी बार कैरम फेडरेशन कप टाइटल जीता है वाराणसी में। कहाँ से बिलोंग करती हैं? तो रश्मि कुमारी बिहार से बिलोंग करती हैं। कैरम की मास्टर हैं रश्मि कुमारी, इन्होंने तीसरी बार वर्ल्ड चैंपियन टाइटल जीता है रश्मि कुमारी ने। तो याद रखिएगा थर्ड फेडरेशन कप टाइटल जीता है वाराणसी में। रश्मि कुमारी कैरम से रिलेटेड हैं, बिहार के रहने वाली हैं। Rashmi Kumari federation cup trophy ये भी जीत चुकी हैं, जो कि पहले इसका नाम था। उसके अलावा रश्मि वर्ल्ड कप दो बार जीत चुकी हैं, उसके बाद फोर टाइम जीता था सार्क चैंपियनशिप को। रश्मि कुमारी कैरम प्लेयर हैं बिहार से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा कितने राज्यों को नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फंड के तहत तीन हज़ार तिरसठ करोड़ रुपए दिए गए हैं? तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने छः राज्यों को तीन हज़ार तिरसठ करोड़ रुपए दिए हैं एनडीआरएफ के तहत। तो हाई लेवल कमेटी बनाई गई जिसके हेड थे अमित शाह जी, होम मिनिस्टर। उन्होंने बताया कि छः राज्यों में कैलेमिटी के कारण तीन हज़ार तिरसठ करोड़ रुपए देना है। ये छः राज्य ये हैं। तो कैलेमिटी का कारण क्या, छः राज्यों को तीन हज़ार तिरसठ करोड़ दिया जा रहा है। नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फंड, तो देखिए डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट दो हज़ार पाँच के तहत ये बना गया, बनाया गया था। इसमें केंद्र के पास दस परसेंट रहता है, बाकी नब्बे परसेंट चला जाता है स्टेट स्टेट एसडीआरएफ में। डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 के तहत डेफिनेशन दी गई है डिजास्टर की 46। तो डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट कब पास हुआ था? 2005 में। अच्छा, नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी किसको कहते हैं? प्राइम मिनिस्टर इसके हेड होते हैं, लेकिन ये आती बॉडी किसके अंदर है? होम मिनिस्ट्री के अंतर्गत। रे इलिंगवर्थ निधन हो गया, क्या थे, कहाँ से बिलोंग करते थे? रे इलिंगवर्थ, तो ये देख लीजिए, इंग्लैंड के कैप्टन रे इलिंगवर्थ का निधन हो गया। बस इतना ही मैं जानता हूँ। ये देख लीजिए, रे इलिंगवर्थ इंग्लैंड के कैप्टन का निधन हो गया और ये क्रिकेटर थे। ये आज की वीडियो से क्वेश्चन है। I hope कि इनका जवाब जवाब दे पाएंगे। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब take care, good bye and जय हिंद।